हेलो डियर स्टूडेंट, स्वागत है आपका Physics with Electronics PATHSHALA में। आज के इस लेक्चर में हम लोग Quantum Mechanics के यूनिट सेकेंड का जो Eigen and Expectation Value करके आपके सिलेबस में मेंशन है उसका कुछ इंपॉर्टेंट एमसीक्यू डिस्कस करेंगे। ओके, ये यूनिट सेकंड के एमसीक्यू का फर्स्ट वीडियो है, इस वजह से इसको मैं पार्ट फर्स्ट नाम दे दिया हूँ। ओके, आगे जो वीडियो आएगा उसको पार्ट सेकंड वगैरह नाम करके लिख दूंगा। क्लियर है चीज़? अब मैं क्वेश्चन स्टार्ट करने चल रहा हूँ। ठीक, क्वेश्चन स्टार्ट करने के पहले मैं ये मान ले रहा हूँ कि आपने सेकेंड सेकेंड चैप्टर को अच्छे से पढ़ा है रिटन एग्जामिनेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से, और एक समरी नोट्स वगैरह भी आप बना चुके हैं ऑब्जेक्टिव करने के लिए। ठीक, अगर अभी भी आप सेकेंड चैप्टर को नहीं पढ़े हैं रिटन एग्जामिनेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से, तो प्लीज़ आपसे विनम्र निवेदन है कि आप जाइए, मेरे ही चैनल पे आपको पूरा का पूरा कंटेंट मिल जाएगा सेकेंड चैप्टर का, एक बार उसको ज़रूर देख लीजिए, उसके बाद ही आप ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन करिए। ठीक, इससे आपको एग्जाम में काफ़ी हेल्प भी मिलने वाला है। डायरेक्ट अगर आप ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन करने की कोशिश करेंगे तो आपका कॉन्सेप्ट एकदम क्लियर नहीं होगा, आपको कई सारे क्वेश्चन याद करने पड़ेंगे। ठीक, मैं हर एक लेक्चर में ये चीज़ बोलता हूँ तो आप सोचते होंगे कि फालतू में स्पीच देते हैं या नहीं कि शांति से क्वेश्चन कराएं निकलने, आपके मन में ज़रूर आता होगा, लेकिन आपके फ़ायदे के लिए चीज़ बोल रहा हूँ कि कभी तो आप सुनेंगे। हर एक वीडियो में तो कम से कम चार से पाँच बार बोलता हूँ, कभी तो आप मेरे बात पर गौर करेंगे। करेंगे तो आपके लिए फ़ायदेमंद है, नहीं करेंगे तो फिर पास तो हो जाएंगे बीएससी, लेकिन उसके बाद क्या करेंगे वो आप सोचिएगा। ठीक, अब देखिए फर्स्ट क्वेश्चन क्या कर रहा है कि if there exist only one eigen function corresponding to a given eigen value then the eigen value is called. कह रहा है कि दिए गए Eigen फंक्शन के करस्पॉन्डिंग अगर केवल एक ही Eigen वैल्यू मिल रहा है तो ये Eigen वैल्यू क्या कहलाएगा। ऑप्शन क्या कर रहा है, नॉन डिजनरेट, दूसरा क्या कर रहा है डिजनरेट, तीसरा क्या कर रहा है डिस्क्रीट, चौथा क्या रहा, क्या कर रहा है कंटिन्यूअस। ठीक, तो ये किसका डेफिनेशन है, ये नॉन डिजनरेट Eigen वैल्यू का डेफिनेशन है। This is what non degenerate eigen value. ठीक, क्लियर है चीज ना? तो ए नंबर ऑप्शन क्या होगा, करेक्ट होगा। ये डेफिनेशन मैं आपको लिखवाया हूँ। ओके, अब देखिए सेकेंड नंबर क्वेश्चन क्या कर रहा है कि if there exist more than one eigen function corresponding to a given eigen value then the eigen value is called. कह रहा है कि दिए गए Eigen फंक्शन के करस्पॉन्डिंग एक से ज़्यादा क्या कर रहे हैं, Eigen वैल्यू एग्जिस्ट कर रहे हैं। क्या कर रहा है, if there exist more than one eigen function corresponding to given eigen value, दिए गए Eigen वैल्यू के करस्पॉन्डिंग एक से ज़्यादा क्या हो रहे हैं, Eigen फंक्शन एग्जिस्ट कर रहे हैं, तो Eigen वैल्यू क्या कहलाएगा। ठीक, ऐसे देखिए आपको बताया था एग्जाम्पल लेके कि ऑपरेटर ए साई वन पे ऑपरेट हो रहा है तो मान लीजिए ए साई वन दे दे रहा है, ऑपरेटर ए साई टू पे ऑपरेट हो रहा है तो मान लीजिए ए साई टू दे दे रहा है। सेम मैं आपको एग्जांपल बताया था जब वीडियो में पढ़ा बताया था ये चीज़, तो साई थ्री पे ऑपरेट हो रहा है तो बी साई थ्री दे दे रहा है, और फिर ए जब साई फोर पे ऑपरेट हो रहा है तो क्या दे दे रहा है, ए साई फोर दे दे रहा है, ठीक। तो देखिए ये जो Eigen वैल्यू है इसके करस्पॉन्डिंग, इसके करस्पॉन्डिंग, इसके तीनों सेम है, तो इसका मतलब ये सब क्या है, डिजनरेट Eigen वैल्यू हैं, और जो psi one psi two psi four क्या है, ये आपके डिजनरेट Eigen फंक्शन है, ठीक। जबकि अगर ये साई थ्री वाले को देखिए तो साई थ्री वाला सेम Eigen वैल्यू नहीं दे रहा है, तो इसका मतलब क्या होगा, ये नॉन डिजनरेट होगा। क्लियर, ये सब आपको डेफिनेशन देके बता चुका हूँ। ओके, तो ये किसका डेफिनेशन होगा, तो ये किसका डेफिनेशन है, बी नंबर ऑप्शन जो लिखा है डिजनरेट Eigen वैल्यू होगा, और इसके करस्पॉन्डिंग जो वेव फंक्शन मिलेंगे वो डिजनरेट Eigen फंक्शन मिलेंगे, और जो इक्वेशन होगा वो क्या कहलाएगा, Eigen इक्वेशन कहलाएगा, ठीक। ये सब अच्छे से मैं डिटेल में पढ़ाया हूँ। ओके, अब देखिए थर्ड नंबर क्वेश्चन करा कि which of the following is the eigen function of linear momentum operator minus i h cut curly over curly x with a positive eigen value h cut k. कह रहा है कि इसमें से कौन सा ऑपरेटर, इसमें से कौन सा फंक्शन है, ठीक, जिस पर ये ऑपरेटर लगाया जाए तो क्या दे दे, एक Eigen वैल्यू दे दे एच कट के, एच कट के क्या करे, Eigen वैल्यू देते, ठीक। तो इसको आप साफ साफ ला के इस पे ऑपरेट कराइएगा सी वाले पे, तो आप देखेंगे कि जो Eigen फंक्शन निकल के आएगा वो एच कट के के बराबर आएगा, और ये सी नंबर वाला ऑप्शन है ये क्या होगा, करेक्ट होगा। और किसी पे भी आप लगाएंगे तो एच कट नहीं आने वाला है, एच कट के नहीं आने वाला है, ठीक। पहले पे आप लगाएंगे तो क्या होगा, माइनस एच कट के आएगा, ठीक। दूसरे पे लगाएंगे तो ये तो डेफिनेटली नहीं आएगा, ठीक। अब देखिए सी वाले पे लगाएंगे तो क्या होगा, जब सी वाले पे लगाएंगे इसको डिफ्रेंशिएट करेंगे एक्स के रिस्पेक्ट में तो आगे क्या आ जाएगा, आई के आ जाएगा, और एक बार माइनस आई के पड़ा हुआ है, ठीक। तो ये आई स्क्वायर आई स्क्वायर क्या होगा, मल्टीप्लाई होगा तो माइनस ये हो गया और माइनस ये तो वन हो जाएगा, एच कट के क्या होगा, बच जाएगा। अगर इसको ऑपरेट करेंगे तो माइनस एच कट के आएगा, ठीक। तो ऑप्शन क्या दिया है, Eigen वैल्यू जो पूछ रहा है वो एच कट के दिया है, तो कौन सा ऑप्शन सही होगा, सी नंबर ऑप्शन क्या होना चाहिए, करेक्ट होना चाहिए। ओके, देखिए कितना आसान क्वेश्चन है, बेसिक से उठा रहा हूँ, अगले वीडियो में थोड़ा टफ क्वेश्चन लाऊंगा। ओके, अब देखिए फोर्थ नंबर क्वेश्चन कर रहा है कि if an operator, operator दिया गया ब्रैकेट में, कर्ली ब्रैकेट में लिखा गया है, is operated on a function, function आपको दिख रहा है e to the power minus two x square, then corresponding eigen value is. तो कह रहा है कि इसके करस्पॉन्डिंग Eigen वैल्यू क्या होगा, तो आप सिंपली क्या करिए, इसको इसके साथ ऑपरेट कराइए। जब इसको आप ऑपरेट कराएंगे तो सी नंबर ऑप्शन क्या होगा, करेक्ट आएगा, माइनस फोर इसका आंसर आएगा। अगर आपका डिफ्रेंसिएशन स्ट्रांग है तो आपको डिफ्रेंशिएट करने की जरूरत नहीं है, आपको साफ साफ दिख रहा है कि जब इसको डिफ्रेंशिएट किया जाएगा तो क्या होगा, माइनस टू पहले जाएगा, एक्स स्क्वायर को फिर करेंगे तो क्या हो जाएगा, टू एक बार और आगे चला जाएगा, ठीक। तो क्या हो जाएगा, माइनस फोर वगैरह बचेगा। क्लियर है चीज़। तो ई के power minus two x square का जब इसे हम क्या करेंगे, ऑपरेट करेंगे तो जो Eigen वैल्यू निकल के आएगा वो क्या निकल के आएगा, माइनस फोर निकल के आएगा। क्लियर हुआ है चीज़। ओके, अब देखिए पांचवा नंबर क्वेश्चन करा कि an eigen function of operator, इसका ऑपरेटर को इस पे क्या करें, ऑपरेट करा रहे हैं तो करस्पॉन्डिंग Eigen वैल्यू क्या मिल रहा है, ये Eigen फंक्शन है, इस पे इस ऑपरेटर को ऑपरेट करा रहे हैं तो कह रहा Eigen वैल्यू क्या होगा, तो ये निकालना मैं बताया था। अगर आप इसको निकालेंगे, दो बार डिफ्रेंशिएट किया गया तो ई को जब एक बार करेंगे ई के पावर एक्स को तो एक ए बार आएगा, दो बार कर देंगे तो दो ए बार हो जाएगा, मतलब ए इंटू ए, तो क्या आएगा Eigen वैल्यू ए स्क्वायर आएगा। Is it clear? देखिए कितना अच्छा अच्छा क्वेश्चन है ना। अब सिक्स नंबर क्वेश्चन कर रहा है कि eigen value of self adjoint operator is, ठीक। तो देखिए सेल्फ एडजॉइंट ऑपरेटर का ये चाहे हर्मिशियन ऑपरेटर का ये बात क्या बराबर है, तो जो हर्मिशियन ऑपरेटर होता है उसको मैं प्रूव करवाऊंगा आपको कि Hermitian operator real eigen value रखता है, ठीक। तो self adjoint operator means what, Hermitian operator, और मैं आपको प्रूव कराया था कि Hermitian operator have an have a real eigen value, ठीक। हर्मिशियन ऑपरेटर हमेशा एक रियल Eigen वैल्यू रखते हैं, ठीक। तो इसका मतलब सी नंबर ऑप्शन क्या होगा आपका, करेक्ट होगा। क्लियर? मज़ा आ रहा है ना? अगर आप मेरा लेक्चर देखे होंगे तो आपको डेफिनेटली इंजॉय कर रहे होंगे, नहीं देखे होंगे तो फिर बोरियत फील हो रहा होगा। अब देखिए सेवन नंबर क्वेश्चन कर रहा है कि for any operator capital A and a wave function phi A, if A phi A equal to A phi A then A is called. अरे भाई ए आगे क्या हुआ, निकाल दिया है, तो ए को हम लोग क्या कहेंगे, Eigen वैल्यू कहेंगे। ऐसे तो डेफिनेशन बताएं, छोटका ए क्या कहलाएगा जो वहाँ बैठा है, Eigen वैल्यू कहलाएगा। तो फाई ए क्या कहलाएगा, Eigen फंक्शन कहलाएगा। क्लियर? तो बी नंबर ऑप्शन करेक्ट होगा, क्योंकि Eigen वैल्यू कह रहा कि ए क्या कहलाएगा, तो ए क्या कहलाएगा, Eigen वैल्यू कहलाएगा। अगर फाई ए पूछा रहता तो उसको क्या कहते हैं, वेव फंक्शन है फाई ए, और कैसा वेव फंक्शन है, Eigen वेव फंक्शन है, ठीक। तो Eigen फंक्शन है, ठीक। तो उसको फाई ए पूछता तो उसको Eigen फंक्शन कहते हैं, ठीक। Eigen फंक्शन का डेफिनेशन क्या होता है ये आपको वीडियो में बताया गया था, दोबारा बताने की जरूरत है नहीं, क्योंकि कोई बहुत, बहुत कठिन टॉपिक है नहीं ये। अब देखिए अर्थ नंबर क्वेश्चन कर रहा है कि commutator of two non commutating Hermitian operator is anti Hermitian. दो नॉन कम्यूटेटिंग हर्मिशियन ऑपरेटर का जो कम्यूटेटर ब्रैकेट होता है वो हमेशा एंटी हर्मिशियन ऑपरेटर होता है। ये चीज़ आपको अपने दिमाग में रखना है, ओके। क्या होगा, एंटी हर्मिशियन ऑपरेटर होगा, ओके। अब देखिए नाइन्थ नंबर क्वेश्चन क्या कर रहा है कि for wave function psi x ये दिया गया है, जीरो से एल के बीच में ये वैल्यू है और हर जगह इसका वैल्यू क्या होगा, वैनिश होगा। तो कह रहा है कि the expectation value of P square H.
अब देखिए नाइन्थ नंबर क्वेश्चन में कर रहा है Expectation value of P square, ठीक। तो आपको Expectation वैल्यू निकालना बताया था, क्या करिएगा, पी स्क्वायर को ऐसे लिखिएगा ऐसे, ठीक, एंगुलर ब्रैकेट में, और इधर क्या लिखिएगा, जीरो से एल लिमिट लगा दीजिएगा, क्योंकि और हर एक जगह वैल्यू दिया नहीं, जीरो से एल के बीच में दिया तो वही वैल्यू होगा, बाकी जगह नहीं दिया तो उसको हम जीरो मान लेंगे, ठीक। और यहाँ क्या करिएगा, एक बार साई स्टार लिखिएगा, फिर पी स्क्वायर मतलब ऑपरेटर लिखिएगा, और फिर साई लिखिएगा, और फिर d x d y d z, लेकिन केवल क्या दिया है, एक्स में दिया है, तो यहाँ पे डी एक्स बस लिख दीजिएगा, क्लियर। अगर डी वाई रहता, डी वाई वाई भी रहता फंक्शन में तो डी वाई भी लिखते हैं, जेड रहता तो डी जेड भी लिखते हैं, ठीक। तो ऐसे रख के इसको क्या करेगा, सॉल्व करिएगा, और जब आप सॉल्व करेंगे तो आपको आंसर मिलेगा, जो बी नंबर ऑप्शन है वो आपका करेक्ट आएगा। Expectation वैल्यू के ऊपर मैं आपको करवा चुका हूँ एमसीक्यू भी, ठीक। साथ ही साथ देखिए, आप चाहें तो अपने सतर्कता के लिए, सावधानी के लिए आप नीचे इसका नॉर्मलाइजेशन भी चेक कर सकते हैं कि इसका नॉर्मलाइजेशन वैल्यू क्या है, ठीक। किसी किसी बुक में देखे होंगे नीचे ऐसे दिया होगा माइनस इन्फाइनाइट से plus infinite psi star psi d x करके नीचे भाग देख चेक करता है, ठीक। तो आप चाहें चेक कर सकते हैं कि नॉर्मलाइज वेव फंक्शन है कि नहीं। अगर नॉर्मलाइज वेव फंक्शन नहीं होता है तो यहाँ नीचे उस के वैल्यू को क्या करना पड़ता है, पुट करना पड़ता है, ठीक। तो आप इसको चेक कर लीजिएगा, ओके। तो बी नंबर ऑप्शन क्या होगा, करेक्ट आएगा। इतना चीज़ क्लियर, ये तो आप फोर्थ सेम में पढ़े हैं। अब देखिए टेन नंबर क्वेश्चन करा है कि which of the following is a Hermitian operator. कह रहा है कि नीचे चार ऑप्शन दिए गए हैं, थोड़ा बता दीजिए कि कौन सा इसमें हर्मिशियन होगा। तो देखिए डी नंबर ऑप्शन हर्मिशियन होगा। इसको जो हर्मिशियन ऑपरेटर में पढ़ाया था तो उसमें जो इंटीग्रेशन करके दोनों साइड वैल्यू लिखा था ना, उसमें क्या करेगा, पुट करेगा। जब आप पुट करेंगे तो पाएंगे कि जो डी नंबर पे दिया गया ऑप्शन है वो क्या है, एक हर्मिशियन ऑपरेटर, ठीक। जो हर्मिशियन ऑपरेटर का डेफिनेशन पढ़ाया था तो इंटीग्रेशन बनवाया था, उसमें ला के आप पुट करेगा, देखिएगा ये क्या करेगा, सेटिस्फाई करेगा, ठीक। तो इस वजह से डी वाले को हम लोग क्या कहेंगे, हर्मिशियन ऑपरेटर कहेंगे, ओके। अब देखिए कह रहा कि Hermitian operator is one which has real eigen value, imaginary eigen value, arbitrary eigen value, no eigen value. ओहो, नो Eigen वैल्यू, तो बेवकूफ़ बना रहा है। क्या होगा, ए नंबर ऑप्शन क्या होगा, करेक्ट होगा, रियल Eigen वैल्यूज रखता है। Hermitian operator always has a real eigen value. Is it clear? अगर आपको पत-, पता नहीं है कैसे रखता है तो वीडियो बनाया हूँ, जाके देखिए, प्रूफ भी कराया हूँ, ओके। ट्वेल्व नंबर क्वेश्चन करा है, ये तो गिफ्ट है आपके लिए। ट्वेल्व नंबर क्वेश्चन करा कि the normalised wave function of value दिया गया है, कितना होगा, तो इसका जो नॉर्मलाइज अगर होगा वेव फंक्शन तो इसका वैल्यू क्या होगा, एक के बराबर होगा। अगर ऑर्थोगोनल होगा तो क्या होगा, जीरो के बराबर होगा। तो हमसे तो नॉर्मलाइज पूछा है तो हम एक के बराबर कहेंगे।
ऑर्थोगोनल पूछा रहा था तो ए नंबर ऑप्शन करेक्ट लगाते, ठीक। अब देखिए कह रहा है थर्टी नौ क्वेश्चन कि the quantity mod psi square represents, ये क्या बताता है, ये मैं आपको पढ़ा भी चुका हूँ। प्रोबेबिलिटी डेंसिटी एक टॉपिक था, इसको मैं पढ़ा भी था। ये क्या बताता है, प्रोबेबिलिटी डेंसिटी बताता है, ठीक। फोर्टी नौ क्वेश्चन, फोर्टी नौ क्वेश्चन देखिए Quantum Mechanics में मैं काफ़ी टाइम देके पढ़ाया हूँ, क्योंकि आप अपने कॉलेज वगैरह में पढ़ते होंगे तो आप टीचर लोग कहते होंगे कि आपको कुछ नहीं समझ में आने वाला है, ये आप छोड़ दीजिए, ये करिए, ऐसे करिए, वैसे करिए, ठीक। इस वजह से Quantum Mechanics में मैं ज़्यादा टाइम दिया था ताकि आपको चीज़ें अच्छे से समझ में आए, ठीक। वास्तव में कहा जाए तो Quantum Mechanics आज तक किसी को नहीं समझ में आया है, चाहे कितना भी महान से महान टीचर हो, लेकिन जितना जिसको आया वो अपने अंदाज में उसे बताता है, ठीक। लेकिन मुझे पूरा विश्वास है कि आप मेरा लेक्चर देखे होंगे तो आपको Quantum Mechanics थोड़ा बहुत निश्चित रूप से समझने को मिला होगा, ओके। अब देखिए फोर्टीन नंबर क्वेश्चन कर रहा है कि the wave function psi R T of particle दिया गया है A exponential I K into R minus omega T, कह रहा है कि the value of ये पूछ रहा है कि इसका वैल्यू क्या होगा, तो बस क्या करिएगा, इस ऑपरेटर को क्या करिएगा, इस पे लाकर ऑपरेट कर दीजिएगा। तो जब मैं श्रोडिंगर इक्वेशन पढ़ा रहा था तो उस टाइम करवाया भी था, जब इसको आप ऑपरेट करेंगे तो क्या होगा आपका जो ऑप्शन नंबर जो ए होगा इसका क्या होगा, करेक्ट होगा, ठीक। श्रोडिंगर इक्वेशन जब मैं पढ़ा रहा था तो उस टाइम इसको करवाया भी था, ओके। आप इसके वैल्यू क्या करिए, ला के इस पर ऑपरेट करा दीजिए, जब सॉल्व करेंगे तो यही मिलेगा राइट हैंड साइड में, ओके। तो ए नंबर ऑप्शन क्या होगा, करेक्ट होगा, ठीक। अब देखिए फिफ्टीन नंबर क्वेश्चन क्या कर रहा है, फिफ्टीन नंबर क्वेश्चन कर रहा है कि which of the following is an eigen function of operator दिया गया है, कर रहा है कि इस ऑपरेटर का कौन सा Eigen फंक्शन होगा, ठीक। तो सिंपली आप क्या करिए, मान लीजिए कि इसका Eigen फंक्शन साई है और ये क्या दे रहा है, बी साई दे दे रहा है, ठीक। इसी को सॉल्व करके क्या करिए, इसके वैल्यू को निकाल लीजिए। जब सॉल्व करके आप वैल्यू को निकालेंगे तो ए नंबर ऑप्शन क्या आएगा आपका, करेक्ट आएगा। क्लियर हुआ क्या बताया मैं कि सिंपली मान लीजिए कि इसका जो Eigen फंक्शन साई है तो जब इसे ऑपरेट होगा तो क्या होगा, एक Eigen वैल्यू और क्या देगा, साई देगा, ठीक। फिर इसको आगे आप सॉल्व कर लीजिए, जब सॉल्व करके आप आगे बढ़ेंगे तो क्या होगा, ए नंबर ऑप्शन क्या होगा आपको करेक्ट मिलेगा, ठीक। थोड़ा सा इंटीग्रेशन वगैरह इसमें करना पड़ेगा, ओके। सॉल्व करेगा, उम्मीद है कि आप सॉल्व कर ले जाएंगे, उसी उम्मीद के साथ मैं ये क्वेश्चन छोड़ रहा हूँ, ओके। बात समझ में आया, नहीं समझ में आया? देखिए जब इसको सॉल्व करेंगे तो क्या होगा, एक्स साई आएगा और फिर साई इस पे ऑपरेट होगा, बी साई लिखा है, एक्स साई किधर भेज दीजिए, ठीक। तो डी साई और नीचे डी एक्स, फिर डी एक्स किधर भेज दीजिएगा, इंटीग्रेट कर लीजिएगा, वैल्यू निकालिएगा, फिर वैल्यू निकाल के आप सॉल्व वगैरह करेंगे तो फिर ए नंबर ऑप्शन क्या होगा, करेक्ट आएगा, ओके। तो इस तरीके से हम लोग सेकेंड चैप्टर के एमसीक्यू को भी स्टार्ट कर लिए और एक लेक्चर उस पर भी देख लिए, ठीक। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो ज़रूर लाइक करिए, साथ ही साथ वीडियो को अपने दोस्तों में भी ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए और अपना वैल्यूएबल फीडबैक भी देते रहिए, ठीक। अगर आप अपना फीडबैक नहीं देंगे तो फिर हो सके वीडियो आपको पूरे चैप्टर का ना मिल सके, ठीक, क्योंकि जब फीडबैक नहीं मिलेगा तो वीडियो देने का कोई मतलब नहीं है, ओके।
Thank you for watching.